दोस्तो आज हम कवर करेंगे हॉलिवूड की टॉप 10 बेस्ट साइंस फिक्षिन मूवीज को साइपाई मूवीज की खासियत होती है इसमें दिखाई जाने वाली एडवांस टेकनोलजी जो हमें एंटेटेन करने के साथ साथ बहुत सारी नॉलिज भी देती है और इस लिस्ट की सभी फिल्म में मेरी भी फेवरेट है और अगर आप इसी तरह की जबरदस मूवीज की लिस्ट को ढूने में अपना टाइम बेस्ट नहीं करना चाहते हो तो इस चैनल को सस्क्राइब करके बेल नोटिफिक्शन को भी आउन कर देना क्योंकि मैं आपको ऐसी सी मूवीज के बारे में बताऊँगा जोकि आपको पूरी तरह कैसी चोकाने के साथ कमाल का एक्स्पेर भी देंगी तो वीडियो का आखरी तक ज़रूर देखना क्योंकि आपको साइफाई मूवीज की बेस्स लिस्ट मिलने वाली है नमबर दस पर है असेशियन क्यूरी जोकि आइधी 2016 में एक एक्शन एड़रेंचर मूवी है मूवी में कहानी एक खतरनाक सोसाइटी के वंशक कैलम की जिसे एक आदोनिक मशीन के द्वारा समय में पीछे भेजा जाता है ताकि वो अतीत में दबे अपने पूलवचों के राज को जान सके और उनके दाव पेज भी सीख सके जोकि उसके पूलवच किया करते थे ताकि वो लोग एक एवल औरगनाजेशन को रोग सके जोकि एक खास तरह के एपल की तलाश में है जिसमें कुछ hidden genetic codes सामिल है तो वो उसका क्या करेंगे और कैलम उन्हें रोग पाता है या नहीं आप देखे इस मूवी में मूवी में आपको जबरदस्ट वीजवल्स और फाइट्स देखने के लिए मिलेगा और ये मूवी एक गेम के उपर बेजड है जिसका नाम भी अशिशन क्रीड है इस मूवी को IMDB पे 5.7 आउट ओफ 10 की रेटिंग मिली और ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है चाहो तो आप इसे Amazon Prime वीडियो भी देख सकते हो नमबर 9 पर है Green Lantern जो किया ही 2011 में एक action science fiction मूवी है जब एक ring एक human pilot को चुनती है प्रित्वी में आने वाले खत्रों को रोकने के लिए और एक evil parallax को हराने के लिए जिस ring की मदद से वो human convert हो जाता है एक superhero में जिसे कहते हैं Green Lantern तो वो दुनिया में आने वाले खत्रों को कैसे रोकेगा आपको इस movie में ही देखना चाहिए इस movie के visuals काफी अच्छे हैं और आपको काफी funny moments भी देखने के लिए मिलेंगे इस movie का IMDb पर 5.5 out of 10 की rating मिली है और ये movie Hindi में available है चाहो तो आप इस Amazon Prime Video के भी देख सकते हैं नमबर 8 पर है Push जो किया थी 2009 में एक science fiction action movie है movie में कहान ये past में किये गए कुछ खतरनाक experiments की जिसकी वज़े से 9 तरह के अलग-अलग शक्तियों वाले super humans बनाए गए हैं और सभी के अंदर कमाल के abilities होती है लेकिन एक division नाम का secret government organization एक लड़की की तलाश में होता है जिसके पास कुछ खास तरह का drug होता है जिसे Hong Kong में रहने वाले दो शक्तिशाली Americans भी ढूंड रहे होते हैं ताकि वो भविश्य में होने वाले खत्रे को रोप सके आखिर वो लड़की कौन है और सब लोग उसका पिछा क्यों कर रहे हैं आपको इस movie में ही देखना चाहिए यह एक जब जब स्टोरी लाइन वाली science fiction superhero movie है जो आपको बिल्कुल भी miss नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस movie के lead में दुनिया के सबसे बहतरीन actor Chris Evans है जो की famous है Captain America के नाम से इस movie को IMDb पे 6.1 out of 10 की rating मिली हो और यह movie हिंदी में अवेलेगन है नंबर साथ पर है Lucy जो कि IT 2014 में एक science fiction action movie है विज्यान के मुदाभी इंसानों ने अभी तक अपने दिमाग का सिर्फ 10% ही इस्तिमाल किया है जिसमें हमने सुई से लेके rocket और सभी बड़े बड़े अविशकार किये लेकिन क्या होगा अगर इंसान अपने दिमाग का 100% तक यूज कर पाए इसी concept में बनी है ये movie जब Lucy नाम की एक लड़की के साथ एक हाथसा होता है तो वो अपने दिमाग का 1-2% से उपर का level unlock करना शुरू कर देती है जिसकी वज़े से उसके अंदर अविश्वशन चमता यहां जाती है जिसके बाद वो जो जो चीजे करती है वो आपको पूरी तरीके से चोका देगा और 100% में पहुचने पर क्या होगा आपको इस movie में ही देखना चाहिए यह अब तक की सबसे जबजस्त concept में बनी science fiction movies में से एक है जो आपका दिमाग पूरी तरीके से हिला देगी इस movie के अंदर ऐसे ऐसे चोका देने वाले facts दिखाए गए हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे कि क्या ऐसा भी possible है इस movie को IMDb पे 6.4 out of 10 की rating मिली है और यह movie हिंदी में अवेलेवल है चाहो तो आप इसे Netflix पे भी देख सकते हो नमबर 6 पर है प्रीगाई जो कहती 2021 में एक action adventure movie है इस movie में आप story देखोगे open world video game की जिसके अंदर के एक background player को एक दिन एहसास होता है कि उसके life एकदम फालतू और बेकार है जिसके चलते वो decide करता है कि वो अपनी कहानी खुद लिखेगा और अपनी कहानी का hero बनेगा जबकि उसकी programming ऐसी नहीं होती है लेकिन वो फिर भी अपनी मर्जी से चलने लगता है जिसके चलते game के अंदर क्या-क्या भसड मसती है और उस player के साथ क्या-क्या होता है आपको इस movie के अंदर ही देखना चाहिए movie की story और दिखाए गए funny scenes आपको काफी ज़्यादा पसंद आएंगे इस movie का IMDB पे 7.2 out of 10 की rating मिली हो यह movie हंदी मैं अवेलेवले चाहो तो आप इसे Disney Plus Hot Star पे भी देख सकते हैं नमबर पांच पर है iRobot जो किया इती 2004 में एक science fiction action movie है movie में कहान यह हमारे future की जब सभी छोटे और बड़े काम high-tech robots करते हैं जिसकी वज़े से crime rate zero हो जाता है लेकिन इसे बीच एक doctor की हत्या हो जाते है जिसकी investigation करता है एक Dell नाम का officer और उसे robots के बारे में कुछ ऐसे secrets पता चलते हैं जो आप movie में ही देखोगे तो ज़्यादा बहतर होगा अगर आपको rewards और high-tech movies पसंद है तो ये film आपको काफी ज़्यादा पसंद आईगी और इसकी story और visuals भी काफी अच्छे हैं इस movie को IMDB पे 7.1 out of 10 की rating मिली हो ये movie हिंडी में available है नमबर 4 पर है I am no.4 जो कि IT 2011 में एक science fiction action movie है मूवी में कहानी है एक super powers वाले टीमेजर लड़के जॉनी स्मीट की जिसे नहीं पता कि उसे उसकी power किस तरीके से use करनी है और वो अपने protector के साथ अपनी identity को height करके एक शहर से दूसरे शहर छुपता फिरता है क्योंकि उसे कुछ खतरनाग creatures मालना चाते हैं लेकिन इस बार उसे एक लड़के से प्यार हो जाता है जिसे छोड़कर वो कहीं नहीं जाना चाहता ऐसे में कैसे वो अपने आपको बचाएगा आप देखिए इस movie में इस movie के weasels और actions कमाल के हैं इस movie का IMDb पे 6.1 आट ओफ 10 की rating मिली हो ये movie हिंडी में available है अगर आप जानना चाहते हो कि 500 साल बाद हमारा भविषय कैसा हो सकता है तो इस movie में आप भविषय का एक fiction रूप देख सकते हो जब एक आईडो नाम के डॉक्टर को एक साइबोग यानि एक female robot कचरे में मिलती है जिसका treatment करके डॉक्टर उसे एक नई जिन्देगी देता है उसको नाम देता है अलिटा जो अपने बारे में सब कुछ भूल चुकी है और अगर आप जानना चाहते हो कि वो कौन है और कहां से आई है और उसमें क्या कुछ करने की छमता है तो आपको इस movie को ज़रूर देखना चाहिए advanced technology के साथ आपको mind-blowing story और कमाल की love story भी देखने को मिलेगी इस movie को IMDV में 7.3 out of 10 की rating मिली है और ये movie हिंदी में एविलिबल है चाहो तो आप इसे Disney Plus Hotstar पे देख सकते हो नंबर 2 पर है कोमा जो किया थी 2019 में एक action science fiction movie है movie में कहानी एक architecture की जिसे होश आने पर पता चलता है कि वो एक chaotic dystrophian world में है जो जगा कोमा में गए लोगों के यादों से बनी होती है जहाँ कोई physics law work नहीं करता और वहा रीपर्स नाम की कोई खतरनाक चीज उस पर हमला कर देती है लेकिन उसे कुछ लोग बचा लेते हैं ताकि वो उनकी एक बहुत बड़े प्लान में मदद कर सके वो आखिर उससे क्या करवाना चाहते हैं आपको इस movie में ही देखना चाहिए इस movie के visuals कमाल के हैं और story भी जबरजस्त है और एक fiction world दिखाया गया है कोमा में जाने वाले लोगों का इस movie को IMDb पर 7.6 out of 10 की rating मिली है और यह movie हिंदी में अवेलेवले चाहो तो आप इस Amazon Prime वीडियो पर भी देख सकते हैं इस movie के story आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी इसमें दिखाये गए CGI और VFX कापी कमाल के हैं जो कभी भी आप अपने दिमाग से नहीं निकाल पाओगे यह one of the best science fiction movies में से एक है इस movie का IMDb पर 6.6 out of 10 की rating मिली है और यह movie हिंदी में अवेलेवले चाहो तो आप इसे Disney Plus Hot Star पे भी देख सकते हैं तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना आपका एक लाइक काफी ज़्यादा मोटिवेट करता है और इसी तरह की best science fiction movies की लिस्ट आपको उपर आई बटन से भी मिल जाएंगी और उन दोस्तों के साथ आपको इन movies को ज़रूर शेर करना चाहिए जो कि फालतू की movies देखके अपना time based करते हैं और comments करके हमें ज़रूर बताना आपको और किस तरह की movies लिस्ट चाहिए तो मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में